राजस्थान में कॉंग्रेस की सूची का भले ही बेसबरी से इंतजार हो रहा है भले ही सूची जारी करने की तिथी आगे बढ़ती जा रही है लेकिन मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने दोसा के सिकराय से कॉंग्रेस महासचेव, प्रियंका गांधी, सचिन पाइलट और अन्या दिगज नेताओ और हजारों लुगों की मौजूद्की में कॉंग्रेस की सूची लीग कर दी सियम गहलोत ने ना सिर्फ कॉंग्रेस के पाँच उम्भीदवार तैकर डाले, बल्कि मंच सही उनको जिताने की भी अपील कर डाली मंता पुपेश आपकी नेता जो है, आपके लिए प्रतिबद है, समर्पित है, आपके सुक्त में गाम आती है, को कमी रखी नहीं है, आप चारों पांचों विजाग जमारे हैं, इन सब को आप, मैं अपील करूँगा, परसादी मिना जी, सास मंतरी, मुरादी मिना जी, कश मंतरी अशोक कहलोत के इस ऐलान के बाद माना जा रहा है, कि कॉंग्रेस की पहली सूची में इन नेताओं के नाम शामिल होंगे, जाहिर है, कॉंग्रेस की सूची के लिए जैपुर से दिल्ली तक माथा बच्ची चल रही है, सर्वे रिपोर्ट में घराब पर्फर्मेंस के चलते, कई दिगर्ज नेताओं को टिकेट नहीं मिलने की बाद भी सामने आ रही है, ऐसे में कहलोत का ये बयान काफी एहम है। कॉंग्रेस की सूची जारी होने का इंतसदार नहीं किया। कॉंग्रेस गलियारों में इस बात की चर्चा जोरों पर है, राजनिती के जानकार इसे गहलोत की सोची समझी रणनिती बता रही है। कहा जा रहा है कि प्रियंका गांधी की मौजूदगी में नेताओ के नाम सारवजनिक तोर पर सामने लाकर गहलोत ने ये संदेश देने की खोशिश की है कि कॉंग्रेस में टिकेट वित्रण में उनकी ही चलने वाली है। और अधिकतर विधायकों और गहलोत समर्थकों को कॉंग्रेस की संभावित सूची में जगे मिलने वाली है। बहराल कॉंग्रेस की जंबो सूची का इंतजार सभी कर रहे हैं। पहले ये सूची 18 अक्टूबर को दिल्ली में कॉंग्रेस चुनाव समित्ती की बैठक के बाद जारी होने की संभावना जदाई जा रही थी। बगर प्रियंका गांधी के दोरे और संभावित बवाल को देखते हुए इसे इंटाल दिया गया था। प्रियंका गांधी के रैली के बाद राजस्तान में प्रत्याशियों की पहली सूची किसी भी वक्त जारी हो सकती है। पताया जा रहा है कि सूची में भाजपा की पहली सूची से डबल नाम सामने हो सकते हैं। आपको बता दे भाजपा प्रदेश के 41 सीटों पर उम्मीद्वार उतार चुकी है। अब देखना ये होगा कि कॉंग्रेस उम्मीद्वारों में कितने पाइलट समर्थकों को मौका बिलता है। और देखना ये भी होगा कि कॉंग्रेस की सूची में किसकी चलने वाली है। पत्रिका टीवी के लिए जयपूर से दर्श शर्मा करिपूर।